दोस्तों, हमारे देश में शादियां एक त्योहार की तरह सेलिब्रेट की जाती है। इस दौरान सभी रिष्टेदार इखटा होते हैं, खाना पीना नाच गाना होता है, हसी के ठाहके लगते हैं और जम कर मेमोरेबल मॉमेंट्स का लुफ्त लिया जाता है। तो दोस्तों, हो जाए ये तयार वेडिंग मॉमेंट्स का भर पूर मनोरंजन लेने के लिए। ये वीडियो शुरू करने से पहले हमारे नए वीवर्स चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। ये दुल्हा म्यूजिक सुनकर खुद को रोक नहीं पाया और ऐसे ठुमके लगाए कि उसके आसपास खड़े लोग भी थिरकने को मजबूर हो गए। जरा आप भी देखे दुले का ये डैशिंग डान्स। यहाँ सालियों को देख दुले का दोस्त उसे कंदे पर बिठा ले आया और लगा गिरी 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 बिजली गिरी गाने पर कमर्या लचकाने। बिजली तो गिरी नहीं बाई साब खुद ही गिर गए और उसके उपर गिरे दुले राजा। यहाँ इस आत्म निर्भर दुले का तो अंदाज ही निराला है, जो अपनी शादी में बैंड बाजे वाले का काम भी खुद ही कर रहा है। गाना भी लड़की की आवाज में। नागिन डान्स तो पुराना हो चुका, अब मार्केट में मोर डान्स आया है। मोर बने इस लड़के के एक्स्प्रेशन्स देख कर तो आपकी हसी ही छूट जाएगी। शादियों में जब भारात निकलती है तो गाजे बाजे और ताशे बसते हैं। लेकिन बारिश के आई, सारे बाराती निकल लिये। पीछे बच गए दुले राजा, जिने छाता ओड़कर अकेले ही दुलनिया को ले जाना पड़ा। वैसे इस सिचुएशन पर मौमद रफी का गाना, आज मौसम बड़ा बैमान है, बहुत फिट बैठता है। अकसर आपने बारातियों को ही शादियों में अजीवो गरीब डांस करते हुए देखा होगा। लेकिन यहां तो हमारे दुले राजा खुद ही मोडचा संबाले हुए हैं। दुलहन को सामने देखते ही उसे होश ही नहीं दैता। सबसे पहले तो वो अपनी दुलहनिया को गुलाब देता है और फिर नाचने लगता है। इसकी हरकत देखकर बारातियों की भी हसी छूट जाती है। वैसे हसी तो इस दुले की हरकत देखकर भी नहीं रुकेगी। जो डीजे बचते ही एक नागिन की तरह बलखाने लगता है। इस बीच दुलनिया भी दुले की ताल से ताल मिलाने लगती है। तबी बीच में कूद पड़ती है दुलहन की मा, जिनका डांस देख, दुला दुलहन को साइड कर, अपनी सास के साथ कमर मटकाने लगता है. इसी तरह दुलहन के अतरंगी डांस ने तो सब को दंग कर दिया है, बिचारे दुले की तो हालत ही खराब हो गई. डांस नहीं करना चाता, लेकिन दुलहन नचाने लगी, तो उसे भी मजबूरी में नाचना पड़ा. दुले राजा, अभी तो शुरुवात है, आगे आगे देखो होता है क्या? यहाँ इन लड़कियों ने तो ऐसा जबर्दस डांस किया, कि लड़कों को भी पीछे छोड़ दिया है. वीडियो का कैप्शन तो और भी शानदार है, लिखा है कि रिष्टेदारों के फंक्शन में डांस ऐसा करो, कि चार रिष्टे भी ना आए. लो, कर लो बात. बिजली के तार से तो करंट लगते आप सबने सुना होगा, लेकिन इस औरत को तो म्यूजिक की बीट सुनकर ऐसा करंट लगा, कि ये पहले जंजन आई, थर-थर आई, फिर शुरू किया ऐसा बिजली डांस, कि देखने वालों को लगा, कि कहीं उसे सच में करंट तो नहीं अगया, कौन ही लोग, कहां से आते ही, अब जरा इस दुलानिया के तशन भी देख लो, डांस ऐसा, कि डड़ जाओ, क्या कोई ऐसे भी डांस करता है, आप ही बताओ दीदी, ऐसे कौन डांस करता है, हम्, यहां तो दूले राजा ने भोकाल ही मचा दिया, पांसो पांसो रुपियों की इतनी लंबी माला पैनी, कि दूले मिया छट पर खड़े हैं, और माला जमीन को छू रही है, छू क्या रही है, गले से होते हुए जमीन पर बिच रही है, अब जैसे ही दूला गोड़े पर बैठा, गोड़ा दूले को गुर्दस्ता समझ कर सह गया, और दोनों पैरों पर खड़ा हो गया, यहां तो दूले की जान हलक में अटकी है, वहीं इन नालाइकों को पैसे लूटने की पड़ी है, हवे, जरा तो ख्याल करो दूले का, आज उसकी शादी है, वैसे सहरे से ज़्यादा सुहानी और सयानी यह दूलहनिया लग रही है, जो दूलहन कम और सोने की दुकान ज्यादा लग रही है, दूलहन का हार तो इतना हैवी है, कि सोने की प्लेट ही लग रहा है, यह क्या है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, है शाबाश, मिलिये इस बॉड़े विल्डर दुलहनिया से, जो शादी के जोडों में ही पुश अप्स निकाल रही है, और अपने डोले शोले दिखा रही है, अपने वैडिंग को लेकर दुलहनों में कितना क्रेज होता है, ये वीडियो देखकर जान जाएंगे, वर्माला के दौरान जरा इस दुलहनिया के भी लटके जटके तो देखिए, दुले राजा को इंप्रेस करने के लिए ये कुछ ऐसा कर रही हैं कि देखने वाले हंसे बिना नहीं रह सकते, वाँ दीदी वाँ, तुस्सी ग्रेट हो, इसी तरह यहां भी घूमर सौंग पर ये दुलहनिया अपने दुले राजा का हाथ थामे घूमे ही जा रही है, चकर घिनी बनी इस दुलहन को देखकर कोई भी बता देगा कि डान्स में इसका हाथ पूरा तंग है, ऐसे में डान्स के नाम पर ये इतना घूमी, इतना घूमी कि आखिर में चकर खाकर गिर पड़ी, इंडियन शादियों में वर्माला की रस्म बहुत खास होती है, जिस पर शादी में शामिल हुए हर गैस्ट की नजरें टिकी होती है, लेकिन यहाँ वर्माला देखने आये गैस्ट को सिवाए निराशा के कुछ भी नहीं मिला, दुलहा और दुलहन ने एक दूसरे को वर्माला ऐसे पहनाई, जैसे कोई फॉर्मिलेटी कर रहे हूँ, यहाँ तक की मुस्कुराना भी ज़रूरी नहीं समझा, इस वीडियो में इतना ही, आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं, साथ ही हमारे चैनल को लाइक और शेयर करना ना भूलें, मिलते हैं अगले वीडियो में!